हेलो फ्रेंज मैं दुकोशल आप सबका वेलकम करती हूँ मेरे यूटूब चैनल लेट स्टड़ी फ्रॉम में और आशर करती हूँ आप सब अपने अपने गर उपर अच्छे से होंगे तो friends, आज एक स्टूरी लेके आई हूँ जिसका नहीं है इना आउट और आफ एम क्र उपर तैएं , जसको आप ति डवी कह सकते हैंते हैं और आंट को अप चिंदी word फ्रॉम 5 में रहlightे थे हैं और आप फ्रॉक पूर दिन काम करने वाली और ऑणिपर और अपने मस्ती में समर अलेह लॉंग दाने होते हैं फूरूट्स होते हैं वेचेबल उसको मिलता था वो उसको इकठा करते थी और ग्रास ओपर है वो क्या करता है वो कुछ नहीं करता था था पूरा दिन ही गाने ही काता था इंट पूरा दिन क्या करते है उसको चेहखे है कि मैसे तकाम क्यों करती है। तुम भी मेरी तरह आराम से रेस्ट करो, मस्ट रहो, लेकिन आंट उसकी बात नहीं मानते थी, और देखे क्या हुआ, अब जो ग्रास ओपर है, इसको गाना गाना पिसंद नहीं था, और उसको बहुत जादा भूग भी लग रही थी, देखा आपने, इसने बिलकुल भी कुछ भी समर में सेफ नहीं किया, अपना ऍसके पास खाना है, ना रहने को घर है, और ना ही इसको कुछ ओडने के लिए इस पूरा अपना फून भान खान और है। सिंस अन्ट पाइट्ट आपर उसके ता सब नगाएं का रही है। देखें अन्ट भार जाएं लॉट्ट रही हैं इस अपी रही है। आपके लोगाजने का जुड़े लॉट्स पर बेठेएं का सचादा जाए कर रही है। उसको कहीं से भी विंटर है वो बहार नहीं चाहेगी क्योंकि उसने अपने विंटर का पूरा जो इंतजाम है वो समर के टाइम में कर लिया था अब वो रेस्ट करेगी और वो खाना काएगी and the grasshopper, poor grasshopper see, the grasshopper saw the aunt's house, he knocked her door see, grasshopper को किसका गर दिखा, aunt का गर दिखा, तो वो क्या कर रहा है उसके door के उपर knock कर रहा है and the aunt listened to the poor grasshopper, she pitted him and she let him in देखे, aunt ने door खोला और उसको बचारे को उसके ऐसी हाला देखकर उसको उसके उपर दया आ गई और उसने क्या किया, उसको रूम के अंदर इंवाइट कर लिया and the aunt covered the grasshopper with warm clothes, she gave him grains to feed upon देखे, उसने क्या किया, उसको राहां से उसको बैट पिलिटा दिया है उसको warm clothes से उसको धग दिया है, ताकि उसको ठन है, उसको ना लगे और उसको खाने के लिए भी कुछ दिया है, ताकि उसको अच्छा फील हो, अब उसके घर में आ गए है तो उसको ठन भी कम लग रही है, उसको खाने को मिल ले है, तो वो उसको थोड़ा सा बैटर फील कर रहा है and after that the aunt explained to the grasshopper about working hard the grasshopper realized his mistake, बाद में चब वो थोड़ा सा ठीक हो जाता है grasshopper तो aunt उसको explain करती है, क्या explain करती है, कि आपको work करना चीए, hard work ज़रूर करना चीए अगर उसने भी समर में कुछ work किया होता, अपने लिए food इकठा किया होता, तो आज उसको पच्छतावा नहीं हो रहा होता इसे तुमारे तरह ही मेनत करूँगा, और अपने future के लिए जरूर अपना कुछ ना कुछ safe जरूर करूँगा, अपना खाने के लिए, अपने पहनने के लिए, हर चीज़ के लिए तो देखा friends, यह एक छोटी से स्टोरी थी, I hope आपको अच्छी लगी होगी, तो इस स्टोरी से हम सबको सीख मिलती है, क्या सीख मिलती है कि समय का सदूपयोग करें, कभी भी समय की value हमेशा करनी चीए, कभी भी समय को कम मत समझी, तो समय चला जाता है, वो कभी नहीं आता ह ठीक है, समय की जरूर कदर की चीए, क्योंकि बाद में सिर्फ और सिर्फ पच्छतावा ही मिलता है, और उसके सीवा कुछ भी नहीं मिलता है, वैसे ही ग्रास ओपने भी अगर समय पे सब कुछ कर लिया तो उसको पच्छतावा नहीं होता, लेकिन कहते हैं गल्तियों से तो उसने सीखा है, तो उसी तरह से हमें भी सब को इस स्टोरी से सीख लेनी चाहिए, हमेशा, we have to be hard working at the time of work to spend the life in the old age, good, ठीक है, अगर old age में हमें अपनी life को good रखना है, अच्छा रखना है, तो हमें अभी से hard work करना पड़ता है, कई बार हम सोचते हम young है, कोई बात नहीं अभी नहीं हम करेंगे, बात नहीं करेंगे, लेकिन हमें यंग time में ही काम करना है, तब ही हमारा चो old time है, वो अच्छा जाएगा, इसलिए हमेशा future के लिए कुछ ना कुछ सेव कीचिए, और अपना चो time है उसकी ज़रूर value कीचिए, चलिए friends, आज के लिए इतना ही, I hope आ my video friends, take care, bye bye